अम्रोहा के हसनपुर तैसिल के लेखपाल को रिश्वत लेते एंटी करप्शन ने किया गिरफतार उत्तरप्रदेश के जनपत अम्रोहा में एंटी करप्शन की टीम ने एक लेखपाल को तीन हजार के रिश्वत लेते हुए रंगे हाथो गिरफतार किया है एंटी करप्शन की इस कारिवाही से विभाग में हलकम्त मचा हुआ है तो वहीं एंटी करप्शन की टीम ने लेखपाल से बंद कमरे में पूश्टाज की मामला जनपत अमरोहा के थाना हसनपुर छेतर का है जहां पर लेखपाल एक किसान से फर्ग में नाम दर्ज कराने के लिए तीन हजार रुपई की रिश्वत मांग रहा था किसान के द्वारा जब शिकायत की गई तो एंटी करप्शन की टीम ने रंगे हाथ हो तीन हजार लेखपाल को गिरफतार कर लिया लेखपाल की खिलाब कड़ी कारवाही से तैसील प्रशासन के साथ-साथ अन्य विभागों में भी हल्कम बचा हुआ है फिलहाल एंटी करप्शन की टीम लेखपाल को बंद कमरे में ले जाकर पूछताज कर रही है पिछले दो घंटे से ल लेना है और मुझे जो खसरा की फड़ चाहिए और जो मेरी जो रजिटर में चाहिए तो बोला रूपे चाथ-जार रूपे लूँगा और आपको मैं खड़ती देख लूँगा मैं ठीक ऐसाब मैं वाला थाब मैं गजिवादमी है और कुछ कम लेना हुँ तो बोला थाब जो के वाद में तीन आजरूप आपने देटी है ये तो तीन आजरूपी साथ अब लेक आज मैंने गए हाद को फड़ता है लूप कमार जोइस को फड़त से कैसे मिले ऐसा है अन्टी कृप्षन टीम से कैसे मिले है आप संपर्ग में कैसा है संपर्ग थो करनी से होता कि आधिकार्श की तरीकी से करते हैं जो यह जो लेख पाल वगएड़ा हैं जमीन पर की सरी के से खिसानों को जो सूसर तरीके से पर हमारे गाउ में कम से कम इसने 10-15 पन्द्रेख रुपए की इसने गराम पंचयत प्रिफान और लेख पल इनोंने गराम पंचयत की जवचरा और हम्शिब और दंधा कुश वर्विरा सिंटि जो आज आपने तरह है आतार है यह आफ प đãाय्पने दिश्तों का जखरला है से काइद करता सुरेच कोमार 9 इन से नहोंने बिदिन एलगे रिस्ती मंग की ती इना ने ट्रेप टीम मुडालावाद को सुछना दी थी, वहांसे टीम गठन हुगा, फिर बाकाईदे जसे रंगे हातों पकड़ा जाता, नोटीट के बात, ये रंगे हातों तीने जारगे इस्ट लेते हुगे, पकड़ादे हुगे। ये सुम मुड़ादे हुगे हुगे हुगे।